हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं pulsar UG4 का वाल मेरे हाथ में है। ये pulsar UG4 150 का हेड आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। तो दोस्तों इसमें आपको मैं दिखा दूं कि इसमें ज़रा सा, बहुत थोड़ा सा प्ले है, आप ध्यान से देखिएगा, बहुत ज़रा सा प्ले है, मतलब अभी तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है, एकदम ज़रा सा थोड़ा सा प्ले है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है कि आगे चल करके फ्यूचर में थोड़े दिन चलने के बाद इसमें टाइपिट वाली मतलब किटकिट किटकिट की आवाज़ कर सकती है, ठीक है। तो इस गाइड को हम चेंज करेंगे, साथ ही ये भी इस वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरीके से valve guide डाला जाए ताकि हमारा जो सीट है वो आउट ना हो, क्योंकि अक्सर क्या होता है जब गाइड डालो तो सीट आउट हो जाता है, तो सीट आउट नहीं होने देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसमें गाइड डालते हैं। अब गाइड डालने के लिए मैंने इस साइड से इसको तोड़ लिया है, देखिए मैंने इसको तोड़ लिया। अब आपको क्या करना है, ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा तब समझ में आएगी। जैसे आप ये हमारा टूल देख लीजिए, मैं आपको टूल दिखा दे रहा हूँ पहले, देखिए किस तरीके से बनाया हुआ है, ठीक है। ऐसे ही आप एक टूल बना लें, जिससे क्या होगा कि जो गाइड में हमारा सुराख होता है उसमें वो जो टुप्पा बना हुआ है उसके अंदर लग जाएगा जब, ठीक है। तो जिससे क्या होगा कि गाइड मतलब हेड में स्क्रैच नहीं लगेगा। फाइनली हमने इसको निकाल लिया है, देखिए गाइड हमारा निकल चुका है, ये पुराना वाला गाइड है। जब इस तरीके के टूल से हम निकालते हैं तो हमारा जो है स्क्रैच नहीं होता है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये गाइड हमारा है और ये इनटेक वाला वाल है, आप देख पा रहे हैं बड़ा वाला वाल जो कि कार्बोरेटर के साइड में होता है। तो इसमें हम वाल को डालते हैं, तो देखिए इसमें ये वाल जो है घुस नहीं रहा है, ठीक है। देखिए इसमें ये वाल नहीं घुस रहा है, इसमें रीमर लगाना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कार्बोरेटर साइड है ना, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और ये इनटेक वाल है। तो जब अब क्या करेंगे, सबसे पहले गाइड हमारा सीट आउट ना हो उसके लिए क्या करेंगे, इसको हम ड्रिल मशीन के अंदर फिट करते हैं। अब फिट करने के बाद एक रेजमाल लेंगे और ऊपर का भाग जो जहाँ देखिए इसी जगह पे, ठीक है, मतलब नीचे का जो ये भाग है उसको थोड़ा सा हम घिस लेंगे ताकि जो मतलब क्रॉस जाने का जैसे कनेक्टिंग रॉड का जो पिन होता है उसको घिसा जाता है, उसी तरीके से इसका भी किनारे वाला भाग घिस लेना है, जिससे हमारा सीट आउट नहीं होगा। अभी आपको वो भी दिखाऊंगा कि सीट आउट होता है या नहीं। मतलब इस तरीके से अगर आप काम करते हैं, थोड़ा सा ऑयल भी लगा ले इसके अंदर। ऑयल लगाने से क्या होगा कि डालने में थोड़ी आसानी होगी, ज़्यादा चोट नहीं मारना पड़ेगा, ठीक है। और गाइड बिल्कुल टाइट डाला करें, ज़्यादा घिस करके लूज भी नहीं करना है, ठीक है। देखिए जैसे क्या होता है कि सीट आउट तो अक्सर हो जाता है, लेकिन अगर हम सावधानी रखें तो कोई 99% इस तरीके से डालने के बाद सीट आउट की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, ठीक है। इस तरीके से अगर डालेंगे तो सीट आउट होने के चांस बहुत कम होते हैं, तो ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा तब समझ में आएगी। थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन बहुत हेल्पफुल रहेगी।
तो देखिए जहाँ तक हमारा लॉक लगता है यहाँ, ठीक है, वहाँ तक हमने इसको बैठा दिया है ठोक करके, ठीक है। बहुत टाइट डाला है हमने इसको, क्योंकि अगर लूज डालेंगे तो ये निकल भी सकता है बाद में। तो अभी देखिए हमारा वाल नहीं घुस रहा है, तो इसके अंदर हम रिमर लगाएंगे 4.5 का, मतलब 4.5 mm का, ठीक है। तो आपको अगर वीडियो में नज़र तो नहीं आ रहा है, ठीक है, लेकिन ये 4.5 mm का ये हमारा रिमर है, ठीक है। ये नया रिमर है, पुराना नहीं, मतलब ज़्यादा यूज नहीं हुआ है, क्योंकि अगर यूज वाला डालेंगे तो वाल नहीं घुसेगा, क्योंकि इनटेक वाला वाल थोड़ा मोटा होता है, ठीक है। तो इसको इसके अंदर डाल करके पहले इसकी हम कटिंग करते हैं, रिमर लगाते हैं थोड़ा सा इस तरीके से घुमा करके, बहुत आराम से घुमाना, हल्के हाथ से घुमाना, क्योंकि अगर ज़्यादा ज़बरदस्ती आप उसको दबा करके उसके अंदर डालेंगे तो निकालने में दिक्कत हो जाएगी, अटक जाएगा, रीमर भी ख़राब हो जाएगा, तमाम दिक्कतें होती है। इसलिए हल्का हाथ से रीमर लगाए तो बहुत हल्के हाथ से घुमाना चाहिए, ठीक है। तो हमने इसको लगा लिया, अब हम इसमें वाल डालते हैं। देखिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। अगर प्ले हम इसका आपको चेक करा देते हैं, देखिए ज़रा सा भी, एकदम ज़रा सा भी प्ले नहीं, बिल्कुल परफेक्ट है, प्ले भी नहीं होना चाहिए। देखिए कंप्रेसर कैसे खींच रहा है, ठीक है, जबकि ऑयल भी इसके अंदर मैंने नहीं डाला है, कुछ भी नहीं लगा है, लेकिन देखिए आवाज़ भी बहुत परफेक्ट है, सब कुछ सही है, ठीक है। अब सीट की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं सीट आउट हम आपको दिखा दें। देखिए ज़रा सा भी, मतलब बाल बराबर भी सीट आउट नहीं हुआ है। अगर इस तरीके से डालेंगे तो सीट आउट नहीं होगा, क्योंकि जो किनारी का भाग होता है उसको घिसना ज़रूरी है। उसको अगर आपने घिस लिया तो सीट आउट होने के चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। बाकी देख सकते हैं कितना ज़्यादा कचरा जमा हो, इसको भी साफ़ करेंगे, सारी चीज़ें दिखाऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। बहुत सी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको जानना बहुत ही आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो पहले इस हेड ब्रश से हम इसको साफ़ कर लेते हैं। दोस्तों जब गाइड डालना होता है तो उसके अंदर जो मतलब किनारी को अगर हम घिस लेते हैं तो साइड से जो हमारा हेड में एल्युमिनियम होता ही है हेड, ठीक है, तो साइड का जो भाग होता है माल उसका मतलब क्रॉस अगर ठोक दे तो अंदर से माल निकल के बाहर निकल जाता है, जिसके कारण से सीट आउट होता है। लेकिन अगर थोड़ी सी जैसे कनेक्टिंग रॉड की पिन हम घिसते हैं उसी तरीके से अगर हम इसको घिस लेंगे तो हमारा ये सीट आउट होने का चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो यही होता है सीट आउट डालने, मतलब सीट आउट ना हो, इस तरीके से गाइड डालने का तरीका यही होता है, ठीक है। देखिए ध्यान से देखिएगा, पहले इसको हम अच्छे तरीके से साफ़ कर लेते हैं, फिर ग्रीन करते हैं। ग्रीन करके भी आपको दिखाएंगे कि मतलब हमारा सीट आउट हुआ है कि नहीं, मतलब ज़रा सा भी <clears throat> कैसे, और हेड का सफाई कैसे करना है ये भी देख लें, कितने अच्छे एकदम पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा। देखिए तो हमारा हेड बिल्कुल साफ़ हो चुका है, सीट आउट भी नहीं। एक बार फिर से आपको मैं सीट चेक करा दूं। बाकी रहेगी बात इन आउट ले, मतलब ये जो एग्जॉस्ट वाला वाल है, ठीक है, एग्जॉस्ट वाला, इसका भी हम आपको गाइड चेक करा देते हैं। तो इसमें भी ज़रा सा प्ले नहीं है, ये तो पहले से ठीक था, इसको हमने चेंज नहीं किया है क्योंकि ये ठीक था। तो दोनों गाइड बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब इसके अंदर हमें सिर्फ ग्राइंडिंग करने की बाकी है, ठीक है। तो इसका हम ग्राइंडिंग करते हैं। उससे पहले आप एक बार और इसको एक चीज़ और चेक कर लीजिए, सीट आउट, क्योंकि हेड साफ करने के बाद भी दिख जाता है। तो देख लीजिए ज़रा सा भी गैप नहीं है, बिल्कुल सीट आउट नहीं है। हम इसमें सीट कटर मशीन, मतलब सीट कटिंग जो होती है हमारी टूल है, उसको ज़रा सा भी हम यूज़ नहीं करेंगे इसके अंदर, और ग्रीन करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। ग्रीन करेंगे तो ग्रीन हमारा पकड़ा कि नहीं पकड़ा है, ठीक है, अभी सब पता चल जाएगा, तो ध्यान से देखिएगा। <clears throat> दोस्तों आवाज़ में थोड़ी दिक्कत है, बहुत मुश्किल से बोल पा रहा हूँ क्योंकि तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, ठीक है, क्योंकि जाड़े का मौसम है, ठंड का मौसम। और आप देख सकते हैं केम चेन ने इसको काट रखा है, ठीक है। तो जब भी आप हेड रिपेयर करें तो इतना काम आप ज़रूर कर देना कि एक फाइल लेकर के इसको थोड़ा सा घिस देना, फाइल कहते हैं, रेती भी कहते हैं इसको, ठीक है। तो रेती से आपको इसको घिस देना है, देखिए इस तरीके से इसको घिस लेना है, जिससे क्या होगा कि मतलब पैकिंग गैस्केट जो इसके ऊपर लगेगा वो इधर उधर नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि केम चेन जब ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो साइड में टच हो करके इस तरीके से कर देता है, ठीक है। यहाँ पर एक बुश लगा हुआ, बुश को भी हम निकाल लेते हैं। और देखिए हमने बुश को निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, ये जो कोई ब्लेड वगैरह ले ले, अच्छे तरीके से इसको साफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो हमारा पुराना पॉलिश पेपर है जो बोरिंग करने के बाद जब ख़राब हो जाता है तो बाहर निकालते हैं, उस पर थोड़ा सा मिट्टी का तेल लगाएं और इस तरीके से इसकी घिसाई कर दें। जिससे क्या होगा कि जब गैस्केट लगा करके बराबर तरीके से टाइट किया जाएगा तो लीकेज, कंप्रेसर लीकेज होने के चांस नहीं रहेंगे। क्योंकि मतलब क्या होता है कि हल्का फुल्का अगर इधर उधर स्क्रैच रहता है तो लीकेज भी हो जाती है, कभी कभी पड़ाक पड़ाक की आवाज़ करने लगती है, ठीक है। तो ये दिक्कत मैकेनिक के साथ ना हो, उससे पहले खराद वाले की जिम्मेदारी है कि उसको अच्छे तरीके से क्लीन करके दे, ठीक है। तो देखिए हमारा हेड बिल्कुल क्लीन हो चुका है। तो अभी हम इसको जो है ग्रीन करते हैं, बिल्कुल परफेक्ट आपको दिख रहा होगा, ठीक है, कैसा था शुरू में और अभी में कैसा है, ठीक है। तो आप देख ही सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम ग्रीन करते हैं, पहले ग्रीन करके आपको दिखाते हैं कि सीट हमारा पकड़ा है कि नहीं पकड़ा है, ठीक है। <coughs> देखिए इस तरीके से ड्रिल मशीन को इसके अंदर फिट कर लेना। फिट करने के बाद ग्राइंडिंग करना है। ग्राइंडिंग करना तो आपको पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता है वो ध्यान से देख लें, ठीक है। देखिए इस तरीके से ड्रिल मशीन से हल्के हाथ से ड्रिल मशीन चलाना है, बहुत स्पीड नहीं चलाना है, क्योंकि अगर आप स्पीड चलाएंगे तो आपका फिनिशिंग नहीं आएगा, वाल सीट पे फिनिशिंग नहीं आएगा अगर स्पीड में चलाओगे। मशीन को बिल्कुल हल्का थोड़ा थोड़ा करके चलाना है, ठीक है। बस ज़रा सा आपको देखिए इस तरीके से बहुत धीरे धीरे चलाना, मतलब हल्का सा बटन जो है उसका, जैसे ड्रिल मशीन का बटन जो होता है जितना आप दबाओगे उतना स्पीड चलेगा, थोड़ा दबाओगे थोड़ा स्पीड चलेगा, ठीक है। तो धीरे में मतलब थोड़ा दबा करके स्लो में आपको चलाना है। तो फाइनली आप देख सकते हैं ये हमने सीट कटर बिल्कुल यूज नहीं किया है, लेकिन जो हमारा ये सीट है ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट पकड़ लिया है ग्राइंडिंग, आप देख सकते हैं वाल में भी और हेड में भी, दोनों में आपको दिखा दे रहा हूँ कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दें इस बात पे, क्योंकि इतनी फिनिशिंग आ गई है भाई, तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल।